ग्राफिक्स गण ने आप लोग को फ्रार्दिक श्वागोत है तो आज फोटोशोप निया ट्यूटोरियल लेके आपका पास अजीर हुई हूँ तो आज मैं जो देखने जा रही हूँ ओ है टेक्स एफेक्ट देखिए एवाला टेक्स एफेक्ट मैं फोटोशोप में क्रिए किया तो मैं देखने जा रहा हूँ तो चलिए शुरू करते हैं हमेरा ट्यूटोरियल तो सबसे पहले देखिए फोटोशॉप का स्क्रीन थोड़ा करने के लिए यह वेला आप्शन में जाके क्लोज टैप ग्रूप किया देखिए इधर पैनल क्लोज हो गया तो जाओंगे फाइल से मैं न्यू बाटन में गिया न्यू आप्शन का एक बॉक्स ओपेन हुआ है वीट 1280 फिक्सल अन हाइन हाइट देखिए 720 फिक्सल बैक्राउंड कॉंटेन देखिए टांसपरेंट रखके मैं ओके किया तो इधर देखिए टांसपरेंड डॉकुमेंट क किया तो देखिए इधर एक बैक्राउंड क्रेट हो गया तो इसके बाद देखिए यह लेयार सेक्ठ करके इसका उपगुमेंट क्लिक किया तो देखिए लेयार स्टायल ओप सन ओपेnd हुआ है मैं देखिए इधर ग्रेडियंट ओफर में सेक्ट किया तो इधर देखिए gradient अचाओ तसली हो meilleur वी का के लिखने नहीं हो ग corazón चल laz में आचИ को एक तेक्स्ट हो गिया है है इसके बाद ने के में अचिछा मिची तो इसके बाद इसके बाद के के की बोड का एंटरफरेस KHSec लेयर को हमको डूब्लिकेट-Copy क्रीट करने होगा तो इसलिए मेरा कीबोर का Ctrl प्लस जे प्रेस किया डूब्लिकेट-Copy क्रीट हो गया तो इसके बाद टौफ़लेयर सिलेट करके इसका उपपोर डॉपल क्लिक किया लेयर स्टाइल बोक्स होपेंन हुआ है मैं Vable and Emboss option में select किया Depth देखिए 34% में राखी हूँ Size 8 pixel में राखी हूँ इसके बाद मैं Contour option में जाके Range 56% में राखी हूँ तो इसके बाद देखिए हमको Outer Glow select करने होगा तो Outer Glow मैं select किया Speed देखिए 5 pixel and size देखिए तो इसके बाद मैं pattern overlay select किया pattern overlay select करके देखिए यह बाला texture में select किया and scale देखिए थोड़ा सा मैं कमा के देखिए 101% में राखी हूँ इसके बाद मैं OK button में click किया तो देखिए इधर text आ गया तो इसके बाद देखिए हमको second development layer को select करके इसका उपर मैं double click किया तो देखिए layer style box open हुआ है मैं देखिए stroke देखिए तो stroke option में select किया इधर देखिए field type मैं gradient देखिए gradient select किया gradient select करने के बाद black and white gradient color मैं select किया scale देखिए 1-1 3% राख के मैं OK button में click किया तो देखिए इधर text आ गया तो इसके बाद हमको star effect देने होगा तो इसलिए देखिए हमको new blank layer create करने होगा तो जाश इधर click किया new blank layer आ गया तो foreground color white color select करके हमको brush tool select करने होगा तो मैं देखिए इवाला brush select किया तो देखिए इवाला brush मैं download किया तो download link मेरा description में में दे दिया आप लोग चाहे तो मेरा description में जाके इवाला brush download कर सकते हो तो जाश देखिए इधर click किया तो देखिए brush size को थोड़ा सा कमा के देखिए इधर just click किया इधर brush आ गया इसके बाद move tool select करके brush size थोड़ा सा कमा के देखिए इधर लेके माउस को लेके देखिए इधर लेके मैं इधर just drag किया तो देखिए इधर brush आ गया तो इसके बाद इवाला brush का हमको copy करने होगा इसलिए मेरा keyboard का control plus J press किया J press करने के बाद देखिए copy आ गया तो इसके बाद देखिए copy लेके just इधर drag किया इधर mouse को लेके इधर just click किया तो देखिए इधर brush आ गया तो इसके बाद फिर से हमको copy करने होगा तो इसलिए just इधर लेके मैं देखिए इधर drag किया तो देखिए copy आ गया and देखिए same text effect देखिए इधर create हो गया आप लोग चाहे तो इधर brush effect देने के लिए तो Ctrl J करके copy किया copy करने के बाद देखिए इधर ब्रस लेके देखिए मैं just इधर set किया तो देखिए इधर बहुत सरा text effect create हो गिया तो इसके बाद हमको text effect को save करने होगा तो इसलिए मैं file पे जाओंगी file से मैं save button में गिया desktop में save करूंगी format देखिए JPEG option रखके हमको एक नाम देने होगा तो देखिए हम देखिए हम नाम देखे इधर से बाटर में क्लिक किया JPEG option का एक box open हुआ है मैं ok किया तो मेरा desktop में इमेज सेब हो गिया तो इमेज देखिए मैं open किया तो देखिए एक text effect हो जो मैं Photoshop में create किया तो दोस्तो आज एई था मेरा tutorial आपको मेरा tutorial पसंद आए तो जोरू subscribe like and comment कीजिएगा फ्लीज next tutorial में फिर भी मुलाकाद होगी तब तक लिए goodbye नमस्ते